नमस्कार मैं गुप्ते सो पंडे डीजीपी बिहार बिहार में लॉकडाउन के चौथे चरण में बहुत लोगों को कंफूजन है क्या है क्या नहीं है मैं बता देता हूं कहां छूट है कहां कडाई कहां कहां है करफुबाई यह सब को जानना चाहिए कि लॉकडाउन के चौथे चरण में भी आम आदमी को उसी सहियम और उन्सासन में रहना है जैसे आप पहले से रहते आए हैं पहले के सारे आपके नियम मालूम है वो सब नियम वैसे ही रहेंगे चार्चका में नहीं चलना है मोटर साइकल को दो आदमी को नहीं चलना है बिना की दुकान भरतन की दुकान सट्राइन वहां की दूकान है किया लगांगन कि अपने हिसाब से इन दुकानiosa कि लेकिन आप लोगो को अपने निकट के दुकान में जाना है पटना सीटी का आदमी आसे आना में मार्केटिंग करने नहीं जाएगा अदमी खंकडबाग की दुकान में नहीं जाएगा लेकिन दुकानों को याद रखिए केवल के 11 बज़े से से चार बज़े तक ही जाना है आपको और सोषल देस्टेंशीं का पालं करते हुए मुए मैं मास्ट लगा करके दुकानों में भी जो बेंचने माले हैं भूत अरह से इन नहींगे प्रियोग करेंगे स्विशल डिस्टेंशीं की नहीं हुआ का पालं करेंगे 11 द्रियों यह व कुल नहीं खुलना है इंटर्नेंट इंटर्टेंडमेंट पार्क नहीं खुलना है किसी परकार के संस्थान धार्मिक स्थान यह सब नहीं खुलने हैं किसी तरह का धार्मिक राजनेतिक सामाजीक सांस्कृति या राजनेतिक किसी तरह का कोई काजिक्रम सामुई कर नहीं होग मंदिरों में पब्लिक के लिए नहीं खुलेगी तवारिक की नमाज भी अपने घर में अदा करनी होगी मेरे भाइब का विसे हैं लेकिन सच यहीं है कोई भी सामुहित की बादत का काक्रम नहीं होगा नहीं मंदिर में इसी तरह से परिवहान का बारे में ऑटो चले गाप नह सब्सक्राइब कर सकते हैं टेक्सी में नहीं बैठेंगे बाकी विस्त्री तादेश निकलने वाला है उसके आपको पर निचा कर लें और ऑफिस आरे खुल गया है सरकारी भी प्राइबेट भी लेक्सरकारी दफ्तर में डिप्टि से के उपर के सारे अधिकारी आएंगे उसके नीचे के केवल मुक्याले को रेट जोन मनाया गया है तो रेट जोन में कोई दुखान नहीं फुलेगी जी कंटेन्वेंट एरिया में तो कोई एक्टिवीटी जैसे पहले नहीं होती थी वैसे अभी भी नहीं होगी तो सम मिला जुला करके यह बात हमाज लें कि अभी बीराजी के अंदर खुली छूप नहीं है कि आप करें तने मन से पूरी तरह से लॉक डम उसी तरह से बस कितवी सिवाग कि एगार से 40 तक उच पिलेंगी जिसम्हां आप सोपिंद के लिए सोशय डिस्टिंश सी दोकेने यह जा सकते हैं लेकिन साम को साथ में से सुबह साथ बजे तक बिल्कुल परकू रहेगा नहीं निकल सकते हैं पासफ फवह में नहीं कल सकते हैं दो इस लॉकडाउन में काम करते हैं वो या आपात कालिन इमर्जंसी एसेंसेल सर्विसेस संबन्दित लोग वही जा सकते हैं बाकि आम आदमी के लिए साथ बेसाम से सुबर साथ बेस तक कर्थू है तो लॉकडाउन के चोड़ के चरौन का सार यही है आप सब्सक्राइब प्राइब